friends, आज मैं शेयर करने वाली हूँ आपके साथ पालक पनीर की रेसिपी। नॉर्मली तो सभी लोग पालक पनीर बनाते हैं, लेकिन आप एक बार इस तरह से बना के देखिए, आपको ज़रूर पसंद आएगी। और क्योंकि पालक बहुत ही हेल्दी होता है, बच्चे ऐसे तो खाते नहीं हैं, अगर आप पनीर के साथ बनाएँगे तो वो ज़रूर खाएँगे।
तो ये रेसिपी मैं आपको टिप्स के साथ शेयर करूँगी। और आयरन बहुत अधिक पाया जाता है पालक में, कैल्शियम होता है पनीर में, तो आप बनाइए और अपने बच्चों को खिलाइए, खुद भी खाइए, बहुत ही हेल्दी सब्ज़ी है। तो चलिए बताती हूँ।
Hi friends, welcome back to my channel Pushpalata kitchen. Pushpalata kitchen को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ज़रूर दबा दीजिए ताकि नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और वीडियो के नीचे जो लाइक का बटन होता है उसको बिल्कुल दबाया करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।
पालक पनीर बनाने के लिए मैंने ये लिया है वन बंच पालक, लगभग 500 ग्राम के करीब ये पालक है और इसको हमने साफ़ कर लिया है अच्छे से। उसके बाद हमने इसको धो लिया है अच्छे से और उसके बाद हमने एक कुकर लिया है, उसके अंदर हमने डाला है हाफ गिलास वाटर और उसके बाद इसके अंदर हम पालक को डाल देंगे। और पालक को डालने के बाद यहाँ पे मैं ऐड करूँगी थोड़ी सी शुगर, उससे क्या है कि पालक का जो कलर है वो बरकरार रहेगा। और उसके बाद हमने इसको वन विसल लगा के ये देख सकते हैं आप, एकदम पालक अच्छे से हो गया है। क्योंकि अगर हम कुकर में करेंगे तो इसके जो विटामिन्स है वो भी नहीं जाएँगे और इसलिए हमें इसको कुकर में ही बॉईल करना चाहिए। और यहाँ पे मैंने पालक को अलग कर लिया है और पानी को अलग कर लिया। इसका यूज हम करेंगे जब आगे ज़रूरत होगी हमें। उसके बाद हमने यहाँ पे लिया है इसको ग्राइंडर में डाल के इसको हम पीस लेंगे और पीसने के बाद साइड में रख देंगे। नेक्स्ट प्रोसेस में चलते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया है ginger, chilli, garlic, two tomato और ओनियन। तो इसका हमें पेस्ट बनाना है। इसका पेस्ट हम अलग-अलग बनाएंगे। यहाँ पे मैंने अमूल का पनीर लिया है, ये 200 ग्राम है। आप जो आपके पास पनीर हो वो आप ले सकते हैं। तो उसके बाद हमने यहाँ पे आप देख सकते हैं ये पेस्ट मैंने बना लिया है और, और मैं टोमेटो का भी पेस्ट बना लेती हूँ। यहाँ पे मैंने टोमेटो का पेस्ट बना लिया है। ये मैंने लिया है घर की मलाई, ये तीन, तीन चम्मच के आसपास है घर की मलाई, ये हम यहाँ पे यूज़ करेंगे। फिर चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई लिया, उसको में डाला है ऑयल और मैंने यहाँ पे डाला है जीरा। और उसके बाद मैं ऐड करूँगी यहाँ पे बे लीफ, बे लीफ तेज़पत्ता। और उसके बाद इसके अंदर टू रेड चिली ऐड करूँगी जिससे कि बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। उसके बाद हमने यहाँ पे वन फोर्थ ऐड किया है हल्दी, टर्मरिक। और उसके बाद मैंने इसके अंदर एक चम्मच धनिया पाउडर ऐड किया है। बहुत अधिक मसालों का यूज़ इसमें नहीं किया है और बहुत अधिक मसालों की ज़रूरत नहीं है इस सब्ज़ी में। उसके बाद हमने यहाँ पे जो जिंजर ओनियन गार्लिक लिया था उसका पेस्ट मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया है।
उसके बाद इसको हमें अच्छे से भुनना है। हमें तब तक भुनना है जब तक कि इसमें से अच्छा सा आ, कलर नहीं आ जाए और ऑयल सेपरेट नहीं हो जाए, तब तक हमें भुनना है। अच्छे से नहीं भुनेंगे तो फिर टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हो गया है, ऑयल दिखने लगा है हमें। अब इस स्टेज पे हम डालेंगे मलाई, जो हमने घर की मलाई ली है उसको हमने यहाँ पे ऐड कर दिया है। तो इसको यहाँ पे हमें लो फ्लेम रखना है, लो फ्लेम पे ही हमें मलाई डालनी है, नहीं तो फट सकती है। तो मलाई को आप लो फ्लेम में ही डालें। उसके बाद आ, इसको भी हमें अच्छे से भून लेना है। और मसाले के अंदर मलाई डालने से क्या होता है कि बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और अगर क्रीम हो तो आप लास्ट में डाल सकते हैं, लेकिन मलाई का यूज़ कर रहे हैं तो आपको पहले डालना चाहिए। अब यहाँ पे मैंने टोमेटो का यूज करके मिक्स कर लिया है और इसे भी हमें तब तक पकाना है जब तक इसका कच्चापन नहीं जाए। अब हमने यहाँ पे जो पालक का पेस्ट लिया था वो मैंने ऐड कर दिया है और उसके बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा इसको पानी डाल दे रही हूँ। जो पानी हमने पालक बॉईल करते समय निकाला था वही पानी का हमने यूज कर लिया किया है, क्योंकि उससे क्या है कि इसके टेस्ट भी अच्छा रहेगा। और यहाँ पे मैंने स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर दिया है। तो आप देख सकते हैं इसको मिक्स कर लेंगे। अब एक बार इसे हमें अच्छे से बॉयल आने देंगे। जब तक ये अच्छे से बॉयल होता है तब तक हम पनीर को फ्राई कर लेते हैं। आप चाहें तो बिना फ्राई करे भी डाल सकते हैं और फ्राई करके भी आप डाल सकते हैं, जैसा भी आप पसंद हो आपको। फिर उसके बाद यहाँ पे मैंने पनीर को भी अच्छे से फ्राई कर लिया है, आप देख सकते हैं। और हमारी जो पालक की करी है वो भी रेडी हो गई है। तो अब हम यहाँ पे इसको ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने पनीर को भी डाल दिया है। अब हम इसको अच्छे से पनीर को फ्राई करने के बाद हमें डायरेक्ट इसको करी में ही डालना है, नहीं तो ड्राई हो जाए। अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब हम इसको और हम इसे एक से दो मिनट तक पकाएंगे। तो अभी इसको मैं पका लेती हूँ थोड़ी देर, उसके बाद फिर आपको दिखाती हूँ। तो इसके बाद यहाँ पे मैंने ऐड किया है Garam masala. तो Garam masala यहाँ पे आप अपने टेस्ट के अनुसार ऐड करें। मैंने हाफ स्पून ऐड किया है। तो लगभग हमारी जो palak paneer की सब्ज़ी है वो रेडी हो गई है। आप देख सकते हैं एकदम कितनी अच्छी बनी है और बहुत ही टेस्टी बनी थी, आप देख सकते हैं। तो हमारा palak paneer रेडी हो गया है। तो अब मैं इसको सर्व कर लेती हूँ। तो मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ।
तो फ्रेंड्स, मैंने सब्ज़ी को यहाँ पे सर्व कर लिया है। आप इसको पूरी के साथ खा सकते हैं, पराठे के साथ, रोटी के साथ,
जीरा राइस के साथ, किसी के साथ भी खा सकते हैं, सबके साथ बहुत अच्छी लगती है। तो फ्रेंड्स, आप भी बनाइए, खाइए और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसी लगी। और किसी न्यू रेसिपी या कोई रेसिपी की आपकी डिमांड है तो भी आप बताइएगा कमेंट बॉक्स में, मैं वो रेसिपी आपके लिए बनाऊंगी। और फ्रेंड्स, लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी नहीं भूलिए। तो अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ आप ज़रूर शेयर कीजिएगा ये रेसिपी को। और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाली रेसिपी का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले जब भी मैं कोई न्यू रेसिपी डालूं। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye friends, good day, take care, stay home, stay safe.